दोस्तों, चीन कितना गद्दार देश है, यह किसी से छिपी नहीं है, है चीन का हर चाल भारत को बर्बाद करने और नीचा दिखाने का होता है। वह कभी नहीं चाहता कि भारत डिफेंस इंडस्ट्री में आगे बढ़े और नई Missile का परीक्षण करें। एक समय था कि चीन और जर्मनी जैसे डेवलप्ड देश आपस में मिलकर भारत के अर्जुन टैंक्स में इस्तेमाल होने वाले इंजन की सप्लाई बंद कर देते हैं, लेकिन आज भारत इतनी तेजी के साथ डिफेंस इंडस्ट्री में अपने कदम को आगे बढ़ाएगा, इसे किसी देश ने सोचा भी नहीं था। और भारत के इस नए कदम से रूस, चीन और जर्मनी के भी होश ठिकाने लग गए हैं। और जो खबर इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपको भी भारतीय होने पर गर्व महसूस होगा, क्योंकि एक तरफ जहां चीन और जर्मनी जैसे डेवलप देश आपस में मिलकर भारत के अर्जुन टैक्स में इस्तेमाल होने वाले इंजन की सप्लाई बंद कर देते हैं, वहीं अब भारत की डीआरडीओ ने अपने कमाल को दिखाना शुरू कर दिया है। और हाल ही में एक खबर सामने निकल कर आई है कि भारत ने यह डिसीजन ले लिया है कि अभी तक जो दूसरे देशों से फाइटर जेट खरीदे जाते थे अब उनको नहीं खरीदा जाएगा, क्योंकि भारत की डीआरडीओ अब एडवांस्ड टेक्नोलॉजी से लेस पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट को बना रही है। दोस्तों, इस खबर के फैलते ही चीन, जर्मनी और रूस की टेंशन पहले से दोगुनी हो चुकी है, क्योंकि भारत फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट बनाने में जुट चुका है, जिससे इन देशों को यह बात मालूम हो चुकी है कि भारत एयर डिफेंस के मामले में भी नई मजबूती यहाँ हासिल कर रहा है। दोस्तों, हाल ही में एक खबर निकल कर आई है कि भारत की डीआरडीओ ने इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी पर आधारित अब पांचवीं पीढ़ी के फाइटर जेट को बनाना शुरू कर दिया है और जो फाइटर जेट भारत में इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी पर बनाया जा रहा है उसकी स्पीड सुपरसोनिक क्रूज Missile से भी ज्यादा रहने वाली है। यानी कि जिस तरह से भारत ने Missile के प्रोडक्शन में महारत हासिल कर लिया है और सुपरसोनिक ब्रह्मोस Missile को भारत में पूरी तरह से बनाया जा रहा है, अब उसी तरह सुपरसोनिक स्पीड वाले फाइटर जेट को भी भारत पूरी तरह से इंडिजीनियस तौर पर डेवलप करना चाहता है। उसकी स्पीड सुपरसोनिक क्रूज Missile से भी ज्यादा रहने वाली है। यानी कि जिस तरह से भारत ने Missile के प्रोडक्शन में महारत हासिल कर लिया है और सुपरसोनिक ब्रह्मोस Missile को भारत में पूरी तरह से बनाया जा रहा है, अब उसी तरह सुपरसोनिक स्पीड वाले फाइटर जेट को भी भारत पूरी तरह से इंडिजीनियस तौर पर डेवलप करना चाहता है। वैसे देखा जाए तो भारत में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को इंडिजीनियस तौर पर बनाने का प्रोजेक्ट पिछले साल ही डिसाइड किया गया था, लेकिन अभी तक इसकी शुरुआत नहीं की गई थी। लेकिन अब वह समय आ गया है जब लंबे समय से पेंडिंग में पड़े फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट बनाने के प्रोजेक्ट पर भारत की डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation काम करने जा रही है। और आपको।
बता दें कि भारत में जो फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बनाया जा रहा है, उसका नाम एएमसीए यानी कि एडवांस्ड मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट रखा गया है, जो कि इंडियन एयरफोर्स की फ्यूचर रिक्वायरमेंट को देखते हुए इंजीनियर्स डिजाइन पर डेवलप किया जा रहा है। और लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो इसकी सबसे खास बात यह है कि इसे इस तरह से डेवलप किया जा रहा है, जिससे यह सुपरसोनिक क्रूज स्पीड को आसानी से एक्वायर कर ले और स्विंग रोल की कैपेसिटी को दूसरे फाइटर जेट की अपेक्षा बढ़ाया जा सके। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों की खबरों पर नोटिस किया होगा तो इस Missile के अलावा भी कई सारे डिफेंस इक्विपमेंट का पूरी तरह से स्वदेशी तौर पर डेवलपमेंट भारत के डीआरडीओ और कल्याणी ग्रुप के द्वारा किया गया है, जिसमें यूज होने वाले सभी मशीनरी और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट भारत में खुद मैन्युफैक्चर किए गए हैं, जो कि भारत की आत्मनिर्भरता के आगे बढ़ने का एक बहुत बड़ा उदाहरण है। और जैसे जैसे भारत डिफेंस सेक्टर में सेल्फ डिपेंडेंट होता जा रहा है, वैसे वैसे रूस, जर्मनी और चीन की चिंता बढ़ती जा रही है, क्योंकि देखा जाए तो भारत अभी तक ज्यादा से ज्यादा डिफेंस इक्विपमेंट फ्रांस, रूस और जर्मनी से खरीदता था और भारत के अलावा भी जो ज्यादातर अफ्रीका, यूरोप और मिडिल ईस्ट के देश हैं, वह डिफेंस के मामले में जर्मनी और रूस पर ही डिपेंडेंट है। यहाँ तक कि देखा जाए तो पश्चिम एशिया भी रूस पर काफी हद तक डिफेंस के लिए डिपेंडेंट है, लेकिन भारत की कंपनियां डिफेंस सेक्टर में आगे बढ़ रही हैं तो अफ्रीका के कुछ देश और सऊदी अरब भारत से डिफेंस इक्विपमेंट खरीदना चाहते हैं। और इसके अलावा आर्मेनिया जो कि पश्चिम एशिया का देश है, वह तो पूरी तरह से भारत की ओर मुड़ चुका है और आर्मेनिया ने हाल ही में भारत से चौरासी की संख्या में एटीजीएस खरीदने का आर्डर दिया है। आर्मेनिया भारत से एटीजीएस यानी कि advanced towed artillery gun system खरीद रहा है, जिसके लिए भारत और आर्मेनिया के बीच 155 मिलियन डॉलर की डील फाइनल की गई है, जो कि भारत के उभरते डिफेंस इंडस्ट्री के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला है। Advanced towed artillery gun system की बात करें तो यह एडवांस लेवल की तोप है, जिसे भारत में खुद स्वदेशी तौर पर डेवलप किया गया है, जिससे लगभग 48 किलोमीटर की रेंज में किसी भी टारगेट को निशाना बनाया जा सकता है। और भारत ने जो यह गन सिस्टम बनाया है, इतनी रेंज वाला गन सिस्टम अभी तक बड़े-बड़े देश भी डेवलप नहीं कर पाए हैं। और उसी तरह भारत अब फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट को डेवलप करके एयर डिफेंस के मामले में भी अपना दबदबा बनाने जा रहा है। आपको बता दें कि इस समय भारत के पास ऑलरेडी 36 रफेल फाइटर जेट मौजूद है, जिसे भारत ने फ्रांस से खरीदे हैं। और इसके अलावा भारत ने और 26 राफेल फाइटर जेट खरीदने का डिसीजन लिया था, लेकिन भारत जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट डेवलप कर रहा है, इसके कंपैरिजन में फ्रांस से खरीदे गए राफेल कुछ भी नहीं है। यहाँ तक कि अमेरिका के पास भी जो एडवांस और लेटेस्ट फाइटर जेट मौजूद है, उससे भी कहीं ज्यादा भारत के फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट की स्पीड होने वाली है, जिससे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट डेवलप होने के बाद यह भी हो सकता है कि भारत ने जो 26 और राफेल फ्रांस से खरीदने का डिसीजन लिया है, उसे भी ना खरीदा जाए। और देखा जाए तो इस समय भारत के पास राफेल को लेकर कुल लगभग 1700 एयरक्राफ्ट मौजूद हैं, जिसमें से 9 कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हैं। लेकिन इसमें समस्या इस बात की है कि ज़्यादातर एयरक्राफ्ट विदेश से ही खरीदे गए हैं। बहुत कम ही संख्या में ऐसे एयरक्राफ्ट हैं जो कि भारत में खुद डेवलप किए गए हैं। अगर बात करें तो इस समय केवल रशिया, चीन और अमेरिका जैसे चुनिंदा देशों के पास ही फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट हैं। लेकिन भारत जो फिफ्थ जनरेशन वाला फाइटर जेट डेवलप कर रहा है, उसकी कैपेबिलिटी इन देशों में मौजूद फाइटर जेट की अपेक्षा कहीं ज्यादा है। वैसे तो फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट बनाने की मंजूरी डीआरडीओ को मिल चुकी है, लेकिन डीआरडीओ इसे अकेले नहीं बनाने वाला है, बल्कि इसे भारत की दिग्गज प्राइवेट कंपनियों के सहयोग से डेवलप किया जाएगा, जिसमें aeronautical development agency Hindustan aeronaut limited के अलावा भी कुछ प्राइवेट कंपनियां शामिल रहने वाली हैं। इसके अलावा यह भी जानना जरूरी है कि इसे दो फेज में डेवलप किया जाएगा। अगर पहले फेज की बात करें तो इसमें 40 की संख्या में एम सी एम के वन फाइटर जेट्स को अमेरिकन इंजन जी ई चार सौ चौदह की सहायता से डेवलप किया जाएगा। और दूसरे फेज की बात करें तो इसमें शुरुआत में 150 और एडवांस फाइटर जेट डेवलप किए जाएंगे, जिसमें भारत में बनाए गए हाई थ्रस्टर वाले जेट इंजन का उपयोग किया जाएगा। और भारत जो नेक्स्ट जनरेशन वाले जेट इंजन को बनाने वाला है, उसे विदेशी कंपनी के साथ मिलकर बनाया जाएगा, जो कि जेट इंजन बनाने में पूरी तरह से माहिर हो, क्योंकि अगर भारत की कंपनियां पूरी तरह से खुद के बलबूते इंजन को मैन्युफैक्चर करती हैं तो उसमें ज्यादा टाइम लग सकता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आपका या राय है इस वीडियो को लेकर अपनी राय comment में जरूर बताएं। धन्यवाद।